सीएम भूपेश बघेल आज दो और जिलों को नई सौगात देने जा रहे हैं। इन जिलों को लेकर पहले ही सीएम भूपेश बघेल ने जिला बनाने की घोषणा कर दी थी। मैं आपको बता दूं कि कल भी सीएम भूपेश बघेल मोहला मानपुर गए हुए थे और उसे भी जिला घोषित करने के बाद पहली बार सीएम भूपेश बघेल वहां पर गए थे, जहां पर उन्होंने भव्य रोड शो किया था। रोड शो करने के साथ में 106 करोड़ रुपए की सौगात भी उस जिले के तमाम लोगों को दी थी। कलेक्टर और पुलिस जो एसपी हैं उनके दफ्तर की भी वहां पर उद्घाटन उन्होंने कार्यक्रम किया था। तो सीएम इन दिनों तीन अलग-अलग जिलों के उद्घाटन कार्यक्रम में शामिल हो रहे हैं। कल एक जिले का उद्घाटन किया और आज छुई खदान गंडई सीएम भूपेश बघेल पहुंचेंगे, उसके पहले sarangarh पहुंचेंगे और इन दोनों जिलों के उद्घाटन कार्यक्रम में वो शामिल होंगे, जिसको लेकर उस जिले में खास तौर पर उत्साह वहां के लोगों का देखने को मिल रहा है। पूरे शहर को सजा दिया गया है जिला बनने की खुशी में, क्योंकि एक लंबे समय से मांग थी sarangarh को जिला बनाया जाए। इसके अलावा छुई खदान गंडई को भी जिला बनाया जाए। इन दोनों क्षेत्र के लोगों में उत्साह है इस बात को लेकर कि मुख्यमंत्री आज उस जो वादा किया था उन्होंने, जो घोषणा की थी, उस घोषणा को पूरा करने के लिए आज वो वहां पर पहुंचेंगे और लाखों करोड़ों रुपए की सौगात भी उन क्षेत्रवासियों को देंगे। साथ ही साथ में उन दोनों जिलों में किस तरीके से बेहतरी होगी, स्कूल किस तरीके से होगा, शिक्षा किस तरीके से वहां पर मिलेगी, ये तमाम बातों का भी जायजा सीएम भूपेश बघेल लेते हुए नजर आएंगे। उनको लड्डुओं से तौला जाएगा, सेव से तौलने की व्यवस्था वहां पर की गई है। तो अलग-अलग तरीके से जो कार्यकर्ता है वो अपनी खुशी जाहिर कर रहे हैं और इस खुशी के माहौल में जनता भी सीएम भूपेश बघेल के साथ देखने को मिल रही है। Chhattisgarh में कृषि को विशेष महत्व दिया जाता है और यही वजह है कि कृषि मंत्री रविंद्र चौबे ने अधिकारियों को सख्त निर्देश दिए हैं कि वो ज़मीन पर उतरकर उन खेतों में जाकर वहां का जायजा लें, मुआयना करें कि किस तरीके से किसानों को जो लाभ मिल रहा है या जो परेशानियां हो रही है उसको किस तरीके से दूर किया जाएगा। एक लाख पचहत्तर हज़ार हेक्टेयर जो खेती की जगह है वहां पर सरसों की खेती करने की भी बात उन्होंने कही है। इसके अलावा जो पीएम जेएसवाई योजना है, उसके अलावा मुख्यमंत्री राजीव गांधी किसान न्याय योजना है, उसकी जो केवाईसी अधूरे हैं, जो खातों में पैसे जिन किसानों के नहीं गए हैं, उनको भी एक हफ्ता का समय दिया गया है कि उनको उनके खाते में भी जो पैसे हैं जल्द से जल्द ट्रांसफर कर दिए जाएं और इस तरीके से अन्य जो परेशानियां हैं उन परेशानियों को ग्राउंड लेवल पर जाकर दूर करने की जो निर्देश है वो सीधे तौर पर कृषि मंत्री रविंद्र चौबे ने दिया है। यानी कि कृषि को बढ़ावा देने के साथ साथ उन खेतों में उन किसानों के पास तक भी अब अधिकारी पहुंचेंगे जमीनी हकीकत जानने कि क्या वाकई में उनको किसी तरीके की परेशानी आ रही है, खाद बीज की कोई कमी तो नहीं है, अगर कमी है तो उसको त्वरित अधिकारियों को दूर करने के निर्देश भी रविंद्र चौबे ने दिए हैं। कुल मिलाकर Chhattisgarh में किसानों को कोई भी परेशानी ना हो और परेशानी ना होने के साथ साथ सरकारी योजनाओं का लाभ कितना मिल रहा है इसकी भी समीक्षा के साथ में इसकी एक रिपोर्ट तैयार करने के निर्देश यहां पर कृषि मंत्री रविंद्र चौबे ने दिए हैं, ताकि बेहतर कृषि उत्पाद को लेकर Chhattisgarh की स्थिति बेहतर हो सके।